नमस्कार, Sehatnama में आज बात बच्चों में होने वाली दमा की बीमारी अस्थमा पर क्यों होता है, Symptoms क्या होते हैं और कैसे सही तरीके से इसे ट्रीट किया जा सकता है, क्या प्रिवेंशन रखी जा सकती है, इन सब पर बात बच्चों के माहिर doctor, senior paediatrician doctor Mahesh Hiranandani ji के साथ। बहुत बहुत स्वागत डॉक्टर महेश हमारे इस शो में। तो आज बात अस्थमा पे हम कर रहे हैं, दमा, दमे की बीमारी, बच्चों में अस्थमा क्यों हो रहा है? सबसे पहले तो अस्थमा है क्या?
जैसे कि पुरानी कहावत थी कि दमा दम लेके ही जाता है, पर ये था जो दमा बुज़ुर्गों में होता है, वो था उम्र के साथ लंग्स ख़त्म होते चले जाते हैं और उस वजह से बुज़ुर्गों को सांस की तकलीफ़ होती है, जिसे कि दमा कहा जाता था।
जी।
उस दमे का बच्चों के दमे से ख़ास लेना देना नहीं है, वो अलग बीमारी है, ये अलग बीमारी है। और एक चीज़ जो कि बहुत अच्छी है कि बच्चों का दमा रिवर्सिबल होता है। That means कि अगर आप उसका
ठीक हो सकता है अगर ढंग से ट्रीट किया जाए तो।
इलाज किया जाए, सत्तर से अस्सी परसेंट बच्चे जो कि दमे के Symptoms के शिकार होते हैं पहले दस सालों में, वो डिजीज़ फ्री हो जाते हैं by the age of twelve years. तो ये एक अच्छा होप है। दमा बच्चों का या अस्थमा बढ़ रहा है, कोई शक नहीं है उसमें।
क्यों बढ़ रहा है, उसके कुछ रीज़न है?
सारा हमारा किया कराया है, सारा इंसान का किया कराया है।
हम्म।
Dust, smoke, toxins, chemicals, preservatives हर जगह हैं।
pollution जो प्रिजर्वेटिव एयर में, हम्म,
प्रिजर्वेटिव खाने में और जो कि वातावरण में है। तो डस्ट, स्मोक, केमिकल्स, प्रिजर्वेटिव, ये सारी चीज़ें हैं जो कि रिस्पॉन्सिबल हैं दमा के लिए।
जेनेटिक नहीं?
जेनेटिक asthma यंग एज में सिर्फ हम ये कहेंगे कि अगर किसी को फैमिली हिस्ट्री है स्किन एलर्जीज़ की या नाक की एलर्जी या चेस्ट की एलर्जी, तो उसके चांसेस, उनके बच्चों के चांसेस बढ़ जाते हैं अस्थमा को। बट कहना कि सीधा अगर माँ बाप को अस्थमा है तो बच्चे को होके ही रहेगा, नहीं, ये सच नहीं।
ओके, ओके, सो ये जो बाहरी रीज़न है वो ज़्यादा अफेक्ट करते हैं।
जो एक्सटर्नल रीजंस हैं वो हमेशा ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल होते हैं। सो मैं आपको बाकी के कारण बताऊं कि घर में अगर हम इंडोर प्लांट्स रखते हैं
हम्म,
उनमें भी दमा के चांसेस बढ़ जाते हैं। घर में सीलन हो और दीवारों पे फंगस लगा हो, उसमें अस्थमा के चांसेस बढ़ जाते हैं। इवन क्योंकि
इंडोर प्लांट्स में कैसे? मतलब लोग कहते हैं स्नेक प्लांट लगाइए, आप एरिका पाम लगाइए, आप मनी प्लांट लगाइए, ये एयर प्यूरीफायर है, natural air purifier।
so at the same time air तो प्यूरिफाई कर दी, बट पोलन ग्रेन्स, स्पेशली अगर फ्लावरिंग प्लांट होगा तो पोलन ग्रेन्स भी होंगे, वो जब हवा में आएंगे, हाँ, सो जब वो हवा में आएंगे तो डेफिनेटली वो ये करेंगे।
फ्लावरिंग प्लांट्स नहीं होने चाहिए। ओके।
पेट्स, बिल्ली और कुत्ता अगर घर में रखा है अंदर, all all kind of pets, उनके जो बाल गिरते हैं, डैंडर्स गिरते हैं, उनसे भी अस्थमा होता है।
खरगोश भी कुछ लोग रखते हैं।
घर में अगर तड़का लग रहा है किचन में और उसका, उसकी जो स्मेल है अगर घर में अंदर आ रही है, वो, वो कई बच्चों में अस्थमा प्रेसिपिटेट कर देगा।
हाँ, कई बार मिर्ची की उससे खांसी आती है।
सिर्फ खांसी तो चलो ठीक है, बट ये जो है स्मेल, ये अस्थमा को प्रेसिपिटेट कर सकती है किसी बच्चे को। So dust, smoke, even they say जो छोटे छोटे कीटाणु होते हैं जो घर पे पाए जाते हैं, इंक्लूडिंग कॉकरोचेस, जब कॉकरोचेस के पार्ट्स शेड होते हैं उनसे अस्थमा होता है, जिनको हम डस्ट माइट बोलते हैं।
हम्म।
So these are the things जिनसे कि अस्थमा हो सकता है।
तो अब Symptoms क्या होते हैं और क्या अलग-अलग बच्चों में अलग-अलग तरह के Symptoms होते हैं?
जो कॉमनेस्ट सिम्टम बच्चों में है वो है खांसी। और जो आ, एक, एक रूटीन नज़ले में जो खांसी होती है वो तीन से चार दिन बच्चे को तंग करेगी और ठीक हो जाएगी और बच्चा बिल्कुल ठीक हो जाएगा।
लगातार कैसे खांसी? लगातार खांसी,
ये तो हो गया नज़ले वाली खांसी कि बुखार, हाँ, बुखार ज़ुकाम खांसी हुआ, वायरल इन्फेक्शन हुआ।
हम्म, खांसी जुकाम जो होता है, सीजन बदला और हम्म,
हाँ, जब ये खांसी ना जाए, लंबी खिंच जाए या बार बार हो बिना फीवर के, दैट मीन्स वायरल इन्फेक्शन नहीं हुआ पर खांसी है, नाक बहने लगे बिना किसी फीवर के, दैट मीन्स इन्फेक्शन नहीं हुआ, तब हम कहेंगे कि ये, ये अस्थमा की निशानी है। कई बच्चों में
कितना कितना लंबा होती है खांसी, मतलब कितने, दो हफ्ते हो, एक महीना चले कॉन्टिन्यूस?
उसको क्वांटिफाई करना मुश्किल है, बट फ्रीक्वेंट एपिसोड्स हो रहे हैं और खांसी वैसे दस दिन, अगर दस दिन से ज़्यादा चल रही है तो हम, हमारा शक उस तरफ जाता है। मोर देन तीन एपिसोड हो रहे हैं खांसी, और जब खांसी काफ़ी देर रहेगी तो बच्चे को जो उसकी सांस लेना है वो भी नॉइजी हो जाएगा, जिसको हम वीजिंग कहते हैं।
सिर्फ खांसी या उसके साथ और भी कुछ दिक्कत होगा?
वीजिंग कहते हैं, यस, शाई शाई की आवाज़, सीटियाँ बज रही हैं छाती में।
खड़खड़ की आवाज़ आती है जब।
This is the way parents आके डिस्क्राइब करते हैं। वीजिंग का कोई और लैंग्वेज में कोई शब्द नहीं है, वीज इंग्लिश वर्ड है और उसका इक्विवेलेंट वर्ड किसी और भाषा में नहीं है। तो हम कहते हैं छाती खड़क रही है, शाई शाई की आवाज़ आ रही है, सीटियाँ बज रही हैं, खराश है, धसक है। These are the अलग अलग टर्म्स जो कि पेरेंट्स आके हमें बताते हैं। तो खांसी होना, ब्रीदिंग नॉइजी होना, लगातार रनिंग नोज होना, नींद का ना आना, हंसने, भागने, दौड़ने पे खांसी का आना, लेटने पर खांसी का आना, ये सब निशानी है कि ये रूटीन खांसी नहीं है, ये शायद दमा की निशानी है।
हो सकती है, तो इसके लिए डॉक्टर के पास जाके चेकअप कराना चाहिए।
यस यस बिल्कुल बिल्कुल।
अब ये Symptoms हो गए। अब जब पता चल जाता है कि दमे की बीमारी है बच्चे में, पाँच साल के, आठ साल के या दस साल के बच्चे में, उसके बाद आप Treatment क्या करते हैं?
तो खांसी ज़ुकाम सबसे कॉमन तकलीफ़ है जिसके लिए कि माँ बाप अपने बच्चे को डॉक्टर के पास लेके आते हैं।
हम्म।
पहले दो साल में छः से बारह एपिसोड हर बच्चे के होते हैं।
जी।
छः से बारह एपिसोड वायरल इन्फेक्शंस के हर बच्चे को होते हैं। पर जब ये उम्र निकल गई और ये एपिसोड्स भी चले गए, पर खांसी अब भी जारी है, that is the time हमें सोचना है कि क्या ये एलर्जी है, क्या ये अस्थमा है।
तो उस पता कैसे आप फिर कैसे डायग्नोस करते हैं? टेस्ट क्या होते हैं?
सो, ये बड़ी एक हैरत वाली बात है कि अस्थमा का कोई टेस्ट नहीं है।
अच्छा, कोई ब्लड टेस्ट नहीं, कोई अल्ट्रासाउंड नहीं, कोई चेस्ट टेस्ट एक्सरे नहीं।
पाँच साल से कोई कोई एक्सरे नहीं,
ओके,
कोई एक्सरे नहीं, कोई ब्लड टेस्ट नहीं, कोई स्कैन नहीं जो कि हमें ये बता दे कि ये अस्थमा है।
सिर्फ Symptoms से?
सिर्फ Symptoms. और पाँच साल से बड़े बच्चों में हम लंग फंक्शन टेस्ट करते हैं। उन लंग फंक्शन टेस्ट में हमें ये पता पड़ता है कि क्या बच्चे की सांस लेने की नली सिकुड़ गई है, नैरो है, एयर पैसेज की नैरोइंग है या नहीं। Lung function test, pulmonary function test से ये चीज़ पता पड़ जाती है। बट पाँच साल से कम बच्चों में आप ये नहीं कर पाएंगे।
जबकि उनमें भी अस्थमा होता है।
बिल्कुल होता है अस्थमा, एक साल से ऊपर किसी भी किसी भी बच्चे को हो सकता है। तो ऐसे में हम बहुत किस्म के प्रेडिक्टिव इंडेक्सेस यूज़ करते हैं। और मैंने जैसे आपको बताया फैमिली हिस्ट्री है, बच्चे को बचपन में स्किन एलर्जीज रहीं, उसके बाद में खांसी के एपिसोड होने शुरू हुए, तीन से ज़्यादा एपिसोड जो कि दस दिन से ज़्यादा चलें, हम अस्थमा के बारे में सोचना शुरू कर देते हैं।
ओके,
और अस्थमा ही एक ऐसी बीमारी है जिसमें ट्रायल ऑफ Treatment दिया जाता है। That means मैं श्योर नहीं हूँ ये अस्थमा है, पर मैं ट्रायल ऑफ Treatment दूंगा, और अगर मैंने ट्रायल ऑफ Treatment दिया, बच्चा इंप्रूव हो गया, it proves कि ये अस्थमा है।
अच्छा, तो उस Treatment में आप क्या करते हैं?
तो उसमें हम जो दवाइयाँ इस्तेमाल करते हैं वो दवाइयाँ हैं जो कि एयर पैसेज को चौड़ा करती हैं, जिनको हम ब्रोंकोडायलेटर बोलते हैं।
ब्रोंकोडायलेटर सिरप्स टैबलेट फॉर्म में, नेबुलाइज़र और इनहेलर्स के फॉर्म में आते हैं। सारी दुनिया सोचती है कि सिरप और टैबलेट सेफ़ हैं, और जब भी हम हाँ जब भी हम नेबुलाइज़र और इनहेलर इस्तेमाल करते हैं वो कुछ ज़्यादा घोर बीमारी है, पर ये उल्टा है।
इनहेलर्स, साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं क्या उसके?
उल्टा है। जब आप सिरप्स और टैबलेट के फॉर्म में सेम दवा, same name, same chemical, same दवा सिरप और टैबलेट फॉर्म में दे रहे हैं, वो पंद्रह गुना ज़्यादा दवा जा रही है बच्चे के शरीर में, फिफ्टीन टाइम्स मोर, और उसी दवा को हम नेबुलाइज़र और इनहेलर के ज़रिए दे रहे हैं पंद्रह गुना कम। दूसरी चीज़, जो सिरप ले रहे हैं वो हमारे पेट में जा रहा है, पेट से एब्जॉर्ब होगा, ब्लड में जाएगा, ब्लड से लिवर में जाएगा और वहाँ से थोड़े थोड़े पार्ट अलग अलग बॉडी पार्ट्स में जाएंगे, तो लंग्स में पहुँचेगा आठ परसेंट, सात परसेंट, दस परसेंट। जबकि जो मैं इन्हेलर और नेबुलाइज़र के ज़रिए ले रहा हूँ वो सीधा लंग्स में जा रहा है, अपना असर दिखा रहा है और कुछ सांसों में वो बाहर आ रहा है।
तो फिर खाली वही क्यों ना दिया जाए?
बिल्कुल खाली वही दिया जाता है।
ओके,
सो अस्थमा में अगर डायग्नोज हो गया और क्लिनिकली अगर डॉक्टर को लग रहा है कि ये अस्थमा है, इनहेलर थेरेपी फाइनल आंसर, सबसे ज़्यादा उचित इलाज, सबसे ज़्यादा सेफ इलाज, least side effects is inhaler therapy.
तो उस पर ट्रस्ट करना चाहिए।
जबकि हाँ, जबकि धारणा ये है, और मैं ब्लेम करूँगा कुछ ऐसे फोर्सेस को जो कि कहते हैं कि ये ये गलत है, इसके साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं, बिल्कुल उल्टा है। ओरल दवाइयाँ सेम, उनके साइड इफ़ेक्ट्स कहीं ज़्यादा होते हैं क्योंकि वो पंद्रह गुना आपके शरीर में ज़्यादा जा रही है।
हम्म।
तो फाइनली अगर हमने अस्थमा का इलाज करना है, सेफेस्ट इलाज is inhalers. Inhalers जब हम शुरू करते हैं हमें लंबे वक्त तक देने होते हैं, क्योंकि जो इन्फ्लामेशन रिस्पॉन्सिबल है एयर पैसेज नैरोइंग के लिए, सांस की नली जो सिकुड़ जाती है इन्फ्लामेशन की वजह से, उस इन्फ्लामेशन को अगर हमने कंट्रोल करना है तो हमें वो लंबे वक्त तक देने पड़ेंगे, पर उनकी क्वांटिटी इतनी कम है कि वर्चुअली कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है उनका, they are safe.
कई बार बहुत सांस में बहुत सांस लेने में बहुत दिक्कत हो जाती है कि हॉस्पिटलाइज कराना पड़ता है बच्चों को, उस स्थिति में क्या करना चाहिए और वो स्थिति क्यों आती है?
बिल्कुल बिल्कुल। तो ऐसी स्थिति में आज से 25 साल पहले जब मैं पीजीआई में था तो बच्चे आम तौर पे आया करते थे, ये सांस की नली की प्रॉब्लम लेके, वीजिंग लेके आते थे, हम उनको एडमिट करते थे, वो आईसीयू में तीन तीन दिन रहते थे। अब ये सारे बच्चे घर पर मैनेज हो रहे हैं, ओपीडी में मैनेज हो रहे हैं, क्लिनिक्स में मैनेज हो रहे हैं। कभी बड़ा रेयरली छोटे बच्चे जो पहले साल दूसरे साल वाले हैं, जिनको पहला एपिसोड हो रहा है, जिसमें माँ बाप को पता ही नहीं है बच्चे को क्या है, वही बच्चे हैं जो अस्पताल में आते हैं, दाखिल होते हैं, छः आठ घंटे में इम्प्रूव हो जाते हैं। बहुत कम है कि इनको आईसीयू की ज़रूरत पड़ती है। और ऐसे में इन बच्चों का इलाज नेबुलाइज़र के ज़रिए, nebuliser in such situation is life saving, और वो बच्चों की जान बचाता है।
प्रिवेंशन ज़रूर बताइए, जिन बच्चों में दमा की बीमारी होती है उन्हें क्या करना चाहिए?
तो क्योंकि ये दवा, क्योंकि ये बीमारी हवा से आ रही है, तो हमें देखना है कि हमने उनकी सराउंडिंग्स को जितना सेफ कर सकें करें। क्या हम हवा जो हम सांस ले रहे हैं उसका कुछ बिगाड़ सकते हैं? नहीं बिगाड़ सकते।
नहीं, बदल भी नहीं सकते।
वो तो गवर्नमेंट ने, पॉलिसी मेकर्स ने करना है, एनवायरमेंटलिस्ट ने करना है, वो दूर की बात है।
हम्म। हवा पे कंट्रोल नहीं है हमारा।
क्या हम घर में क्या कर सकते हैं? तो घर में इंडोर प्लांट्स, सीलन और पेट्स, इन तीन चीज़ों को कंट्रोल करना है। सफाई के वक्त ड्राई मॉपिंग हो, जिससे कि जो डस्ट माइट है, हाउस डस्ट माइट है और जो डस्ट है उसको उठा लिया जाए, सो that जब हम पंखा चलाते हैं तो सेम डस्ट हवा में ना आए जो कि बच्चा इनहेल करे और सिम्टोमेटिक हो। तो ये तो कुछ चीज़ें हो गई जो हवा की वजह से हैं। कुछ बच्चे हैं जिनमें देखा गया है कि कोई पर्टिकुलर चीज़ खाने की खाई, हाँ, तो
खाने से मैं उसी पर आ रही थी, आइसक्रीम खा ली और प्रॉब्लम होगी, ऐसा भी होता है?
नहीं, नहीं, ऐसा नहीं।
नहीं होती।
तो आइसक्रीम खाना, बर्फ़ खाना, दही खा ली, केला खा लिया, इनसे खांसी हो गई, नहीं, ऐसा नहीं होता।
हाँ, नहीं होती,
बट यस, अगर आइसक्रीम में कोई प्रिजर्वेटिव है या कोई कलरिंग एजेंट है जिसको कि बच्चा रिएक्ट कर रहा है, फिर उसको खांसी हो सकती है।
होती ही है।
बट then but then इस वजह से हम सौ बच्चों को नहीं कह देंगे कि आप सारे लोग आइसक्रीम बंद कर दो, वो आइडेंटिफाई हो ही जाता है। जैसे कि जो खाने में कॉमन चीज़ें हैं जिनसे वीजिंग होती है, उनमें है ऑफ कोर्स जो colouring agent, coloured candies, coloured soft drink, coloured juices, coloured jellies, इनमें प्रॉब्लम होती है कई बच्चों को।
हम्म
कई बच्चे जो चाइनीज़ फूड को रिएक्ट करते हैं because of Ajinomoto, Ajinomoto से भी काफ़ी नैरोइंग होती है एयर पैसेज की।
हम्म
तो कई बच्चे हैं जो कि सी फूड को रिएक्ट करते हैं कि जैसे ही सी फूड खाया उससे हो गया। कई बच्चे हैं जो सूखा मेवा नट्स से रिएक्ट करते हैं, उनसे होता है। कई बच्चे हैं जो मिल्क प्रोडक्ट को रिएक्ट करते हैं, उनसे होता है। तो हर बच्चे का कौन एलर्जन है, क्या ट्रिगर है, वो पता पड़ ही जाता है दो चार पांच बार में।
क्योंकि जैसे बच्चा खाता है उसे, और अगर प्रॉब्लम शुरू होती है तो पता चल जाता है कि इस चीज़ की वजह से हुई है, वो नहीं, उसे वो अवॉइड करें।
बिल्कुल बिल्कुल।
और कुछ चीज़ें, कुछ चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए, कोई टिप्स आप देना चाहते हैं?
आ, कुछ कुछ बच्चे हैं जिनको कि एक्सरसाइज करते वक्त ये एयर पैसेज नैरोइंग होगी, तो क्या मैं उन बच्चों की एक्सरसाइज बंद कर दूं?
हम्म एक्सरसाइज करनी चाहिए कि नहीं? बिल्कुल सही।
नहीं, तो उन बच्चों की मैं एक्सरसाइज बंद नहीं करूंगा, उनको मैं ट्रीट करूंगा।
हम्म
सो, इनको हम एक्सरसाइज इंड्यूस्ड asthma बोलते हैं। इन बच्चों को मैं ट्रीट करना चाहूँगा दवाइयों के साथ, so that so that they are fine.
भागने दौड़ने में भी क्या सांस फूलती है?
बिल्कुल फूलता है, बट ऐसे बच्चों की क्या मैं ज़िंदगी मैं उनको ये कह दूं कि आप खेलो ना? नो, we will treat. ऐसे बच्चों को हम ट्रीट करेंगे। हमें पूरी होप है कि ऐसे बच्चे 12 साल की उम्र तक 70 से 80 परसेंट बच्चे ठीक हो जाएंगे।
अस्थमा रिवर्सिबल है, ठीक हो जाता है अगर सही Treatment लिया जाए तो।
बिल्कुल रिवर्सिबल है बच्चों वाला, बिल्कुल बिल्कुल। आप अस्थमा को प्रॉपर ट्रीट करिए। अगर हम निगलेक्ट ही करते रहेंगे सालों तक तो परमानेंट चेंजेस हो जाएंगे लंग्स के अंदर जिनका आप कुछ नहीं कर पाएंगे। सो, अगर आपके डॉक्टर कह रहे हैं कि इस बच्चे को अस्थमा हो सकता है, घबराइए ना, दूर ना भागिए, इधर उधर ऑल्टरनेटिव ट्रीटमेंट्स ढूंढने की कोशिश ना करें
हाँ। कि जल्दी ठीक हो, उसके चक्कर में शायद नुकसान हो सकता है।
यस यस। और अस्थमा की सबसे जो बढ़िया बात है कि ये एक ऐसी बीमारी है जो कि पिछले 25 साल में इतनी इवॉल्व हुई है कि कोई और बीमारी ऐसी नहीं है।
ओह! और और रीज़न आपने बता ही दिए।
और वो क्यों? इनहेलर थेरेपी। इनहेलर थेरेपी ने ड्रामेटिक तरीके से इस चीज़ को कम्प्लीटली रेवोल्यूशनाइज कर दिया है कि हम घर बैठे बच्चे को ट्रीट कर रहे हैं। जो इंटेलिजेंट माँ बाप हैं वो घर पर बैठे बैठे एक्यूट एपिसोड का इलाज करते हैं और बच्चा अस्पताल जाने से बच जाता है। एंड आराम से वो रात को मिड नाइट जब बच्चा एक्यूट इमरजेंसी में जाता है, घर पे ट्रीट करते हैं, सुबह तक बच्चा जो है बिल्कुल ठीक हो जाता है, डॉक्टर को लाके दिखा देते हैं।
यानी कि डरने की ज़रूरत नहीं, घबराने की ज़रूरत नहीं है।
बिल्कुल
अस्थमा ठीक हो सकता है बशर्ते अवेयरनेस हो और जो Treatment डॉक्टर बता रहे हैं, जो सजेशन दे रहे हैं, उस हिसाब से चला जाए।
बिल्कुल बिल्कुल।
बहुत बहुत शुक्रिया सर। तो बच्चों में दमा की बीमारी को पूरी तरह से ठीक किया जा सकता है बशर्ते जो माँ बाप हैं वो खुद जागरूक हो और सही तरीके से बच्चे को Treatment दी जाए और जो प्रिवेंशन है, जो बचाव बताए जा रहे हैं, उन्हें अपनाया जाए। Sehatnama with Rajinder को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर भी ज़रूर करिएगा।